नमस्कार जी। विगत कुछ वर्षों से लोग आयुर्वेद के प्रति आकर्षित थे। हमारे छोटे-छोटे Ayurveda वैद्य और बड़े जो डॉक्टर हैं, वे भी जो कंटिन्यूअसली आयुर्वेद नहीं पढ़ सकते, जो ट्रीटमेंट के लिए कंफ्यूज रहते हैं, जिनके दिमाग में आयुर्वेदिक इस तरह की जो चीज़ें हैं, जो बातें जिन्हें चरक सुश्रुत आदि ग्रंथों में बताया है, लेकिन दिमाग में नहीं रह पाता। जब पेशेंट आते हैं तो कंफ्यूज रहते हुए कि भाई किस तरह से इसको हम ट्रीट करेंगे, कैसे कौन से सवाल पूछेंगे, इसका एग्जैक्ट कौन सा प्रॉब्लम है, किस समस्या के ऊपर हमें काम करना चाहिए, कंफ्यूज रहते हैं, याद नहीं रहता। तो बिल्कुल भी पैनिक होने वाली कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Ayushyogi डॉट कॉम ले आया है Self Diagnosis tool. दोस्तों इतना ज़बरदस्त यह टूल है, अगर आप इसका इस्तेमाल करोगे तो आप पाओगे कि ये बहुत अच्छा ये सिस्टम है। ये आपको, अ, आपके सामने जब कोई पेशेंट आते हैं तो एक प्रोफेशनल डॉक्टर की तरह आपके साथ ये ट्रीट करता है। ये आपको बताता है कि पेशेंट से क्या पूछना है, ये आपको बताता है कि आपने जो सवाल पूछा उससे जो वो जवाब देता है उसके बाद अब आपको क्या सोचना चाहिए और फाइनली कौन-कौन से सवाल इसको पूछना चाहिए और उसके बाद फाइनली क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए, किस आयुर्वेदिक रोग के तरफ ये इशारा करता है। चलिए जरा देखते इसका एक एग्जाम्पल लेकर के हम चलते हैं। जैसे ये Self Diagnosis में हमने क्लिक किया, देखिए आयुर्वेद प्रशंसकों के लिए आ गया है भरोसेमंद आयुर्वेदिक एनालिसिस टूल। सच्चे आयुर्वेदिक चिकित्सकों के अभाव को ध्यान में रखकर के ये Self Diagnosis tool तैयार किया गया है। कृपया सर्च बार में रोग का लक्षण लिखिए, ये अपने आप आपको बहुत सारी बातें पूछता जाएगा। संबंधित लक्षणों के ऊपर क्लिक करते जाइए, यह आपको आयुर्वेदिक चिकित्सा का फाइनल रिपोर्ट दे देगा। अब क्या चाहिए आपके लिए, तो चलिए जरा, कोई मेरे पास एक पेशेंट आया, कहता सर मुझे, कोई लेडीज आई कहती है सर मुझे तो फाइब्रॉइड है। अब जब आपके सामने कोई पेशेंट आया कहता है सर मुझे फाइब्रॉइड, तो दिमाग में एक ही दवाई आता है, इसका नाम है कचनार या कचनार गुग्गुल या नित्यानंदम रस या इस तरह की चीजें। उसके अलावा कोई दूसरा आता ही नहीं दिमाग में कि भाई फाइब्रॉइड क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, शरीर के किस, आयुर्वेद ने क्या बोला है उसके बारे में, कहाँ कहाँ किस किस तरह की बातें किया है, ये दिमाग में कहाँ रह पाता है। जो बहुत कंटिन्यूसली पढ़ते हैं उनके भी दिमाग में नहीं रह पाता, क्योंकि आयुर्वेद कोई छोटा कॉन्सेप्ट तो नहीं है। पूरा चरक आपके दिमाग में रह पाएगा क्या? पूरा सुश्रुत अष्टांग हृदय कहाँ दिमाग में रहता है? कहाँ अग्निकर्म करना, कहाँ विद्ध कर्म करना, कहाँ मर्म थेरेपी से काम हो जाएगा, कौन से तरह के मर्म करना है, सब कुछ ये आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बता देगा जी। देखिए जरा प्रयास करते हैं। मेरे पास एक पेशेंट जिसका फाइब्रॉइड का प्रॉब्लम है, F I B R O I D, fibroid. अब ये फाइब्रॉइड के मतलब क्या हो सकता है, देखिए जरा, आयुर्वेद बोलता है, ये सर, ये जो Self Diagnosis यहाँ बोल रहा है कि महाराज फाइब्रॉइड का मतलब गुल्म हो सकता है।
ठीक है, गुल्म जिनको हम एंडोमेट्रोसिस कह सकते हैं, फाइब्रॉइड कह सकते हैं, है ना, यूट्राइन फाइब्रॉइड कह सकते हैं, पोलिप्स कह सकते हैं, लिपोमा कह सकते हैं, ट्यूमर कह सकते हैं, ये सब के सब फाइब्रॉइड के ही कैटेगरी में आते हैं, ये सभी गुल्म के कैटेगरी में आते हैं। तो इसका एक अवस्था है श्रमजन्य श्वास अवरोध। अब चरक ने बताया है कि भाई श्रमजन्य श्वास अवरोध में गुल्म हो सकता है, तो अब हम तो भूल गए भाई कि इसका एक हेतु श्रम है। बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करके, बहुत ज़्यादा कोई ऐसे मेहनत करने के बाद जो श्वास प्रश्वास होता है उसको रोकने से गुल्म हो सकता है और उसके परिणाम से फाइब्रॉइड हो सकता है। लेकिन वेबसाइट आपको भूलने नहीं देगा। अब श्रमजन्य श्वास अवरोध है तो आपको पूछना होगा कि भाई आप पहले कुछ काम करते थे क्या, कोई भारी वजन को उठाते थे क्या? अगर वो यस, हाँ जी, पूरा जीवन मेरा इसी काम में निकला हुआ है, तो अब आप श्रमजन्य श्वास अवरोध के हिसाब से एक बार आप सोचोगे कि क्या ये है तो इसकी चिकित्सा हमें श्रमजन्य श्वास अवरोध के ही हिसाब से करना है। अगर है तो यहाँ आपने क्लिक करना है पहले नंबर में, नहीं तो दूसरे देखो छर्दी यानी वोमिटिंग वेग को रोकने से भी आयुर्वेद ने गुल्म होता है, शरीर के अंदर गांठें होते हैं, ऐसी बातें बताया है। तो आप उसको पूछो कि भैया पहले वोमिटिंग आती थी क्या, या वोमिटिंग को रोकने के लिए कुछ मेडिसिन आप खाते थे क्या? अगर यस तो आप छर्दी वेग अवरोध यानी इससे उदावर्त जो हो गया है उसके लिए सोचो और उसकी चिकित्सा करो तो इसका फाइब्रॉइड ठीक हो जाएगा यानी गुल्म ठीक हो जाएगा। दूसरे नंबर में रक्तपित्त के कारण शोथ यानी सूजन वाली रोग हो रखा है, लाइक ओडेमा हो गया, पीसीओडी हो गया, फाइब्रॉइड हो गया, ये भी रक्तपित्त में हो सकता है। तो अब आप उसको रक्तपित्त से रिलेटेड सवाल उसको पूछो, ठीक है, आपको ये याद दिला रहा है बहुत सारी चीजें। तीसरे चौथे नंबर में आ गया दोस्तों ओडेमा यानी जिन्हें हम शोथ कह सकते हैं। एंडोमेट्रोसिस हो गया, रक्त गुल्मा, पीसीओडी, फाइब्रॉइड, सिस्ट, ये सभी जो स्त्रियों में जो परेशानी होती है उसके पीछे आयुर्वेद ने शोथ नाम का एक रोग और उसके कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। तो पूछो कि ऐसा कुछ है क्या, शोथ जैसी कंडीशन है क्या, शोथ का जो पूर्व रूप उसके हेतु वगैरह उसको आप देखो। तीसरे नंबर में ग्रंथि रोग, रोगी स्त्री है उसको रसौली का समस्या है, रसौली मीन्स फाइब्रॉइड। तो अगर फाइब्रॉइड है उसको तो ग्रंथि रोग के हिसाब से भी उसको सोचो। आगे देखो जरा मांस प्रदोषज रोग दोष है ये, तो अर्बुद की जो शिकायत है, फाइब्रॉइड की जो शिकायत है, यूट्राइन फाइब्रॉइड हो गया, मायोमा हो गया, तो ये मांस प्रदोषज दोष है, तो इस दिशा से भी हमें सोचना चाहिए। और तीसरे नंबर में योनि व्यापद, क्योंकि फाइब्रॉइड तो योनि में ही होती है, अगर योनि में है तो आ, है ना, तो वहां पर यूट्राइन फाइब्रॉइड अगर है तो योनि व्यापद के हिसाब से भी हमें सोचना चाहिए। तो एक फाइब्रॉइड लेकर के आए थे आप, तो जस्ट कचनार गुगली देने को तैयार थे या कुछ उस तरह से फाइब्रॉइड ही सोच करके दवाई दे रहे थे, लेकिन क्योंकि आयुर्वेदिक सोच पहले रखना है, पहले हमें सोचना है कि जो इसको है वो आयुर्वेदिक सोच में कहाँ जाकर सेट बैठता है। अब आपके दिमाग में यार ग्रंथि क्या चीज है मुझे तो मालूम नहीं है, या मानस प्रदोषज दोष किस बले का नाम है, तो इसके लिए भी इस वेबसाइट ने, इस टूल ने व्यवस्था किया है। अगर आपको लगता है कि भाई मानस प्रदोषज दोष, अब एक चीज मैं आपको बताता हूँ, किसी को फाइब्रॉइड है, आपने देखा श्रमजन्य श्वास अवरोध भी नहीं है, सर्दी भी रोका नहीं है, रक्त पित्त भी नहीं है, सोत भी नहीं है, ग्रंथि भी नहीं है, ग्रंथि जैसा भी कोई कंडीशन नहीं है, तो आप उसको मानस प्रदोषज दोष या योनि व्यापद में जो कर्णिनी नाम का जो रोग है, जो आयुर्वेद ने जो बताया है, योनि व्यापद में एक समस्या इसका नाम है कर्णिनी, तो वो हो सकता है या मानस प्रदोषज में हो सकता है, ये ध्यान देना। मानस प्रदोषज की ही चिकित्सा हमें करना है। अगर कोई ऊपर से नीचे तक किसी भी रोगों का संबंध उसके फाइब्रॉइड से नहीं होता है तो ध्यान देना, मानस प्रदोषज दोष से संबंध रखे यहां आपको क्लिक करना है। उसके बाद सर्च बार में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आप पहली बार इस वेबसाइट में आए हो तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपने पहले किया है तो लॉगिन करना है। चलिए जरा, अभी मैं पहली बार आया हूं तो न्यू रजिस्ट्रेशन में मैं क्लिक करूंगा। आ, मैं चूंकि मैं तो पहले ही यहाँ पर आ चुका हूं, है ना, तो ये मैंने लॉगिन किया। यहाँ पर मेरा मानस प्रदोषज, अब मुझे ये पूछेगा नहीं क्योंकि मैं पहले से ही लॉगिन हो रखा हूँ, मुझे न्यू रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको ज़रूरत है तो आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन करके वहाँ जो पिन नंबर फोर डिजिट का जो नंबर है उसको याद रखना है, नोट करना है। उसके बाद अभी मैंने अपना मोबाइल नंबर, उसके बाद जो पिन नंबर मैंने भरा वो किसी को बताना नहीं है, वो आप खुद इस सिस्टम के लिए इस्तेमाल करेंगे। ध्यान देना, एक बार पिन नंबर अगर आप भूल गए तो उसी नंबर से फिर दोबारा लॉगिन करने के लिए दूसरा नंबर जनरेट नहीं करेगा, यानी वो लॉगिन नहीं होगा, वो रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। तो ऐसे में अगर आप पिन नंबर भूल गए तो eight six nine nine one seven five two one two इस नंबर से आप फ़ोन कर सकते हैं। अभी हमने देखा कि भाई इसमें और कोई दिक्कत नहीं है, बट उसको फाइब्रॉइड है, चिकित्सा विधि हम ढूंढना चाहते हैं, बाकी की चीज़ें हम जानना चाहते हैं। हमने मानस प्रदोषज इस रोग में हमने यहाँ पर क्लिक किया। अब यहाँ पर आप जानते हैं आयुर्वेद में सिम्टम्स यानी उसका लक्षण, पूर्व रूप और हेतु, ये तीन बड़ी ही महत्व की बातें होती है। अगर आप आयुर्वेदिक चिकित्सक हो तो आपको मालूम है, अगर नहीं हो तो ये आपको जानना चाहिए।
क्योंकि आयुर्वेद बोलता है कि जो चिकित्सा है वो लक्षणों के आधार पर जो दोष डिसाइड होगा उस दोष को हमें हेतुओं से जाकर के चेक करना है। जैसे मान लीजिए कि कोई आदमी को आ, उसका लक्षण होता है सिर में दर्द होता है, तो सिर में दर्द अगर कफ के कारण से है तो हमें ये ढूंढना चाहिए कि उसके आहार विहार में कफ प्रधान कोई है क्या। अगर है तो कफज चिकित्सा हमें करना चाहिए। वो सारी चीजें वेबसाइट आपको स्टेप बाय स्टेप करके रख देता है बाद में। देखो जरा, हम अब यहाँ पर मानस प्रदोषज दोष सिम्टम्स के आधार पर अब हम यहाँ पर किस दोष से रिलेटेड है वो, क्योंकि आयुर्वेद में कफ पित्त और वात ये जो कुछ भी है तीन दोष ही रहते हैं। क्योंकि आयुर्वेद रोग के नाम का यानी फाइब्रॉइड का चिकित्सा नहीं करने वाला, आयुर्वेद तो दोषों का चिकित्सा करता है, वो भी किस हेतु से कौन सा दोष डिसाइड हुआ है उस हेतु के विपरीत गुणों का चिकित्सा करता है। हेतु का जो गुण है उसके विपरीत गुणों का चिकित्सा आयुर्वेद करता है। तो देखिए जरा, मांस प्रदोषज में आदि मांस, मांस कील, गल, सुंडी, चुल्ली का ग्रोथ, ये सारे के सारे मांस प्रदोषज दोष है। पूर्वरूप यहाँ शायद नहीं है, हेतु यहाँ पर नहीं है। अब यहाँ हम आ, क्या था हमारा फाइब्रॉइड था, तो हम यहाँ पर अर्बुद देखो जरा, फाइब्रॉइड में हम यहाँ पर यूट्राइन फाइब्रॉइड में हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट में हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपको चिकित्सा विधि बताता है। यह मांस प्रदोषज व्याधि है। चिकित्सा के लिए चरक संहिता में विधि पूर्वक वमन, संशोधन तथा शस्त्र कर्म और क्षार कर्म करने के लिए बोला है। अब इसका क्रम क्या है? सबसे पहले तो वमन, फिर शोधन, अगर उससे कुछ नहीं हुआ शस्त्र कर्म, उससे कुछ नहीं हुआ क्षार कर्म, ये क्रमशः है इसका। मांस प्रदोष रोग में अग्निकर्म और शस्त्र कर्म का अधिक महत्व है। यदि विधि पूर्वक वमन संशोधन से रोग ठीक नहीं होता तो यहाँ अग्निकर्म ही सबसे अच्छा है। ये आयुर्वेद का एक सोच है। उसके साथ साथ में आपको बहुत सारे ऐसे आयुर्वेदिक दवाइयां भी बताता है, जैसे नवकर्षिका कषाय है, ये नवकर्षिका का गूगल भी आता है, ये भी जो है मांस प्रदोषज रोग में बेहतर काम करता है। मांस प्रदोष व्याधि इसकी चिकित्सा हो गया। गंडमाला जो रोग है वो भी मांस प्रदोषज है, तो अगर आपका समस्या गंडमाला है तो बिलावा, हीरा कशिश, चीता, जमाला गोटे, मांस प्रदोषज व्याधि की चिकित्सा इसने बताया। अगर आपको लगता है कि नहीं मांस प्रदोषज नहीं, इसको तो ग्रंथि है, ग्रंथि है तो आप इसको ग्रंथि इस आ, में आप यहाँ पर मैं थोड़ा सा फाइब्रॉइड लिखता हूँ, आपने कहा कि नहीं महाराज इसको तो ग्रंथि जैसा लग रहा है, तो ग्रंथि में हमने क्लिक किया, हेलो जी ग्रंथि आ गई। ग्रंथि मतलब सिस्ट, इसमें हमने क्लिक किया। अब यहाँ सिम्टम्स भी हो सकता है, पूर्व रूप भी हो सकता है, नहीं है, हेतु हेतु है, तो ग्रंथि रोग का हेतु यहाँ इसने बताया, ठीक है। ये आ गया सिम्टम्स हमारा। तो यहाँ पर बहुत सारे सिम्टम्स है ग्रंथि रोग का। फाइब्रॉइड है, हमें वेबसाइट ग्रंथि की ओर लेके चला गया। अब यहाँ जो भी आप क्लिक करोगे, कभी-कभी डायरिया जैसे होता है, शरीर के मध्य भाग में ट्यूमर है, फटने पर सफेद रंग का गाढ़ा मवाद निकलता है, ये तमाम जो आप सवाल पूछते जाओ, यहाँ पर जो बताया वो ग्रंथि रोग के हिसाब से बताया है। देखो ग्रंथि रोग में कौन-कौन सा इस तरह के एलोपैथ विचार वाले रोग हो सकता है, क्योंकि हमें तो आयुर्वेदिक चिकित्सा करना है। तो मतलब आप देखो जरा, आ, मैं यहाँ पर आलो फाइब्रोमा हो गया, सौत्रिकार्बुद। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा सौत्रिकार्बुद। आ देखो जरा सौत्रिकार्बुद में क्या कह रहा है, आयुर्वेद में दोषों का लक्षण ही रोग पहचान। ये आपको प्रॉपर तरीके से आयुर्वेद सिखा भी रहा है, बता भी रहा है। आलो जी, ग्रंथि का कुछ कुछ उपाय जिसको आपने क्लिक किया था, कभी-कभी डायरिया भी होता है, शरीर के मध्य भाग में यह ट्यूमर भी है, तो इसके हिसाब से पैत्तिक ग्रंथि है, ऐसा करके इसने आपको बताया कि भाई यह जो है ये पित्त से रिलेटेड ग्रंथि है, ठीक है। इसमें क्या चिकित्सा होनी चाहिए उस चिकित्सा का व्यवस्था बताता है, आपके लिए एक नजरिया देता है, और बाकी के कुछ Ayurvedic Medicine है तो उसको भी ये बता देता है। देखो जरा अलग-अलग कंडीशन में ग्रंथि क्या है, रसोली को हम कैसे समझेंगे यानी फाइब्रॉइड को किस किस अवस्था में, देखिए जरा डर्मेट सिस्ट, तो यहाँ पर किस वैद्य ने किस प्रकार के आयुर्वेदिक दवाइयां दिया था और उससे ठीक हो गया, ताकि आपको एक विचार समझ में आए, है ना। यहाँ अलग-अलग वैद्यों की जो सक्सेस जो मेडिसिन है, उनकी जो कॉम्बिनेशन है अलग-अलग कंडीशन में, वो भी सारे यहाँ पर जगह-जगह में लिखा, लिखा हुआ रहेगा। तो बहुत आसान है जी। जो नए आयुर्वेदिक विद्यार्थी है, नए जो चिकित्सक जो अभी भी क्लिनिक खोल के बैठे, उनके लिए यह वेबसाइट से बढ़िया कहीं आपने कहीं नहीं जाना है। इसका मतलब ये नहीं कि आप आयुर्वेद पढ़ो ही ना, आयुर्वेद जरूर पढ़ना चाहिए, नहीं तो ये ग्रंथि क्या है फिर आप वहां कंफ्यूज हो जाओगे। इन शब्दों को जानने के लिए आपको आयुर्वेद पढ़ना है। अभी अगर आपको पता ही नहीं है कि पथ्य क्या है, अपथ्य क्या है, यानी शोथ में अपथ्य, अब शोथ और अपथ्य इस शब्द से अगर आप कंफ्यूज हो जाए तो गड़बड़ है, यानी कि आपको आयुर्वेद एक बार ध्यान से पढ़ना है, लेकिन याद नहीं रखना। वेबसाइट आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से सब चीजें दे देगा।
ठीक है, कोई बुक की जरूरत नहीं, कोई नोट बनाने की जरूरत नहीं, कोई डायरी की जरूरत नहीं है। हमारा पूरा टीम इस सिस्टम के लिए लगा हुआ है, जगह जगह जाता है। जो बड़े बड़े आयुर्वेदिक डॉक्टर जो बहुत सक्सेस आयुर्वेदिक चिकित्सा करते हैं, उनके द्वारा बताए हुए चीज़ें भी यहाँ पर अभी हम लोग, अभी हमारा टीम जो है इसको डालता है। तो कहने का मतलब एंड है, इसके आगे और कुछ नहीं है। ये AI टूल से भी बहुत स्ट्रांग है आयुर्वेद की दृष्टि में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सटीक आयुर्वेदिक विचार को स्थान दिया हुआ है ताकि आप कभी कंफ्यूज ना हो। आपके पास जो पेशेंट आते हैं वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस ट्रीटमेंट हो करके जाए, ताकि आयुर्वेद का प्रशंसक ज़्यादा बने, आयुर्वेद की उत्थान हो, आपका व्यापार बहुत अच्छा बने, आपका हर जगह कीर्ति रहे। आयुर्वेद आप एक बढ़िया तरीका से देखें, इसके लिए आयुर्वेदिक सोच रखना जरूरी है और आयुर्वेदिक सोच Ayushyogi self diagnose से ही आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपने किसी पेशेंट के लिए बनाया रिपोर्ट, अब देखिए save and get generate report URL. अब आप चाहते हो कि मैं इस रिपोर्ट को किसी मेरे उस पेशेंट को भेजूं जिसके लिए मैंने ये डायग्नोस किया है, तो यहाँ आपने क्लिक किया। कभी-कभी ये ऐसा बता देता है, सर्वर इसका थोड़ा डाउन हो जाता है। तो इस तरह से आप वहां पर क्लिक करें और उसके बाद चीजें जो है ना आप अपने हिसाब से इसको आप करते चलिए। कहीं पर भी दिक्कत आती है, कोई भी आपके रोग जो है वो यहाँ पर सर्च में नहीं आता है, तो कुछ अलग-अलग एंगल से देखने का प्रयास करें। कुछ हिंदी में लिखिए, जैसे फाइब्रॉइड हिंदी में लिखोगे तो गड़बड़ है, रसौली लिखोगे तो इंग्लिश में नहीं लिखना, फाइब्रॉइड लिखना है तो हिंदी में नहीं लिखना। ये कुछ ऐसी बातें हैं, आ, इसके तहत आप इसमें आप काम करिए। कोई भी ऐसी कोई दिक्कत, क्योंकि नया नया टूल है, अभी इसके ऊपर काम तो हालांकि सारा हो चुका है, कुछ परसेंट बाकी है, तो आप हमें कह सकते, कांटेक्ट कर सकते हैं। आ, तो इस तरह से आप यहाँ पर कांटेक्ट करने के लिए ये व्हाट्सअप है, यहाँ पर, यहाँ पर फेसबुक भी है, और नहीं तो आपको अबाउट अस, यहाँ पर आप कांटेक्ट अस ही रहा, यहाँ आकर के भी आप अपने बारे में लिख सकते हैं, क्या कुछ आपने बताना है, कॉन्टैक्ट में लिख करके सबमिट कर दो, काम खत्म हो गया। या तो मेरा नंबर है ये देखो। तो इस तरह से आप इस सिस्टम में करिए और आयुर्वेद का आप उद्धार करें और आप अपना व्यापार जो आयुर्वेद जो है उसका आप प्रवर्धन करें, विकास करें। तो दीजिए आज विदा, नमस्कार।